जय हिंद, जय भारत। आप सबको मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं bhinn ka jod। ओके, बहुत ही गहराई से बताऊंगा, बशर्ते आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। यहाँ पर आप एकदम समझ जाएंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं दो बटा चार प्लस लिखा हुआ है और इसके बाद सात बटा बारह है। अब इसको कैसे हल किया जाएगा, तो यहाँ पर आप गौर कीजिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे वाला जो है ना चार और बारह, इन दोनों को लसा निकाल देना है। तो लसा निकालने अगर आपको आता है तो वीडियो को भगाइए और आगे देखिए। अब ये दोनों को लसा निकालेंगे इस तरह से, तो चार और बारह यहाँ पर लिख देंगे और इस तरह से लसा निकाली जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम छोटा अंक से लगाएंगे भाग। तो सबसे पहले हम दो से लगाते हैं कि दो से ये दोनों पूरा पूरा कटते हैं या नहीं। तो दो से लगाएंगे तो दो दूना के कितना हो जाएगा चार, यहाँ बच जाएगा दो, और इसके बाद दो छक्का बारह, तो यहाँ पर बच जाएगा छः। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर गौर कीजिए। अब यहाँ पर लकीर खींच देंगे। अब इसके बाद फिर दो से लगाएंगे। अब दो से लगता है कि नहीं, तो दो से फिर लगाएंगे और दो एकम दो खत्म, और दो तिया हमारा हो जाएगा छः। अब आप चाहते हैं तो और लगा सकते हैं और नहीं भी लगाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम लगा ही देते हैं। तो अब यहाँ पर दो से लगाएंगे तो नहीं लगेगा। अब हम लगाते हैं तीन से, तो तीन से लगाएंगे तो ये एक ऐसे ही रह जाएगा और यहाँ पर तीन आसानी से कट जाएगा। तो भाई साहब आप आसानी से दिख पा रहे हैं यहाँ पर कितना हो गया, दो दो और इसके बाद तीन आ गया। तो अब आपको क्या करना है, ये जो तीनों है ना, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या करना है, दो था फिर दो था और इसके बाद तीन था, यही था, आप देख सकते हैं था ना, जी हाँ। तो अब आपको क्या करना है, इन तीनों को गुना करना है। अब क्या कीजिए, दो दूना के चार और चार तिया बारह, यानी हमारा कितना आ गया बारह। तो लघुत्तम हमारा आ गया बारह। तो अब आप यहाँ पर गौर कीजिए, यहाँ पर आप गौर कीजिए, अब आपको क्या करना है, ये आप सबको दिख रहा है क्लियर। अब सबसे पहले लंबा लकीर खींचिए और हमारा लघुत्तम कितना आया था, बारह आया था। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। अब देना यह है कि चार के पहाड़ा में कितना बार में बारह आता है, चार के पहाड़ा में कितना बार में बारह आता है, तो चार के पहाड़ा में तीन बार में बारह आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीन लिख देंगे और इसके बाद गुना का चिन्ह देंगे और ऊपर वाला कितना है हमारा दो है, तो यहाँ पर दो लिख देंगे और इसके बाद यहाँ पर प्लस है, ये प्लस यहाँ पर लिख देंगे। अब इसके बाद देखना यह है कि बारह के पहाड़ा में कितने बार में बारह आता है, तो बारह के पहाड़ा में एक बार में बारह आ जाएगा, तो एक यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद गुना का चिन्ह लगाएंगे और इसके बाद ऊपर हमारा कितना है सात है, तो यहाँ पर लिख देंगे सात, ठीक है। अब आप यहाँ पर गौर कीजिए, अब आपको क्या करना है, बस आसानी से समझ गए होंगे, साइज छोटा करते हैं।
भाई साहब यहाँ पर लकीर खींचिए और नीचे लिख दीजिए बारह। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, ये दोनों को गुना करेंगे कितना हो जाएगा भाई साहब छः, इसके बाद ये वाला प्लस यहाँ पर, तो इस तरह से, और इसके बाद एक और सात गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा सात। अब आसानी से आप समझ सकते हैं, यहाँ पर छः और सात जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा तेरह। तो यहाँ पर और हम आगे करते हैं, छः और सात हो जाएगा तेरह और इसके बाद नीचे आ जाएगा बारह। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक सवाल समझ में आया, अगर आपको समझ में आ गया हो तो एक और एग्जाम्पल मैंने ले रखा है, यहाँ पर समझिए, एक और एग्जाम्पल को समझते हैं। यहाँ पर आप सब आसानी से देख पा रहे हैं कि दो है और इसके बाद दस है। अब इसको कैसे हल करना है, तो लसा निकालते हैं डायरेक्ट, अगर आपको आता है तो लसा निकाल लीजिए। अब इसके बाद हम डायरेक्ट इसको समझते हैं। अगर हम इन दोनों को लसा निकालेंगे भाई साहब तो हमारा कितना आ जाएगा, अब आसानी से समझिए, इन दोनों को लसा निकालेंगे तो हमारा दस आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये देखना है कि दो के पहाड़ा में कितने बार में दस आता है, तो दो के पहाड़ा में पाँच बार में आता है, तो यहाँ पर आपको लिख देना है पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच लिख दीजिए, इसके बाद गुना का चिन्ह लगा देना है, इसके बाद ऊपर वाला सात यहाँ पर आसानी से लिख देना है। अब इसके बाद क्या करना है, ये वाला प्लस यहाँ पर लिख दीजिए, तो ये प्लस कर दीजिए। इसके बाद अब देखना है कि दस के पहाड़ा में कितने बार में दस आता है, तो दस के पहाड़ा में एक बार में दस आएगा, तो यहाँ पर क्या कर देना है, आपको एक लिख देना है। इसके बाद गुना का चिन्ह लगा करके आपको पाँच लिख देना है। अब आप आसानी से देख सकते हैं हो गया आसान। आसान क्या हो गया कि पाँच और सात जैसे ही गुना करेंगे तो पाँच सात कितना हो जाएगा पैंतीस, ओके, और पैंतीस और ये वाला प्लस यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस हो गया और इसके बाद एक और गुने पाँच करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा पाँच, और इसके बाद नीचे हमारा कितना था तो दस है, तो नीचे हम दस लिख देंगे। अब इसके बाद आसानी से आप देख सकते हैं पैंतीस और पाँच कितना हो जाएगा चालीस, और नीचे कितना है भाई साहब, तो नीचे हमारा दस है। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं, और चाहते हैं तो इसको काट भी सकते हैं, तो काट सकते हैं, तो दस चौका चालीस, चार इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ bhinn ke jod में जो भी बताया हूँ आपको समझ में आया कि नहीं आया, अगर आ गया हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, एंड मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, वो भी bhinn ka jod और घटाव दोनों लेकर के। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।